So hello guys and welcome back my YouTube channel में। तो हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं वीवो के V29e phone के बारे में। अगर ये फ़ोन आप यूज करते हैं तो इसमें हम बात करेंगे अपने फ़ोन में simple mode setting के बारे में। हमारे फ़ोन में जो simple mode setting होता है उसे हम कैसे यूज करते हैं। हमारे फ़ोन में एक सेटिंग होती है जिसे हम simple mode setting कहते हैं, जिससे हमारे फ़ोन में जो कुछ एप्लीकेशन को यूज करते हैं डायरेक्टली हम उसे नहीं यूज़ कर पाते हैं। तो चलिए हम आप उस फ़ोन में इस फ़ोन में जो है simple mode setting को ऑन करते हैं और कैसे यूज करते हैं सब कुछ इस फ़ोन की सेटिंग में हम आपको बताएंगे। तो चलिए हम इससे चेंज करते हैं। तो इसके लिए हमें चलना होगा अपनी फ़ोन की सेटिंग पर। यह हमारी सेटिंग है, हम इस पर क्लिक कर देंगे। अब हमने इस पर क्लिक कर दिया, कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। अब स्क्रॉल करेंगे तो हमें यहाँ पे दिखाई देगा लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर का ऑप्शन, तो हम इस पर फिर क्लिक कर देंगे। जैसे हमने इस पर क्लिक किया, आप बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ हमें सबसे नीचे देखने को मिलेगा simple mode का ऑप्शन, हम इस पर क्लिक कर देंगे। अब हमने इस पर क्लिक कर दिया, हमारे फ़ोन में कुछ इस तरह का शो होगा। तो यहाँ पे दिखाई देगा सबसे नीचे when simple mode is on the home screen and use the simple layout and the system font size will be larger larger. तो यहाँ पे कुछ इस तरह का ऑप्शन है, जो कि हमारे simple mode जब ऑन हो जाएगा तो हमारी होम स्क्रीन जो है simple mode एकदम लेआउट हो जाएगा और सिंपल जो है सिस्टम का फॉन्ट साइज है वो भी एकदम बड़ा हो जाएगा। तो हम यहाँ से इस सेटिंग को ऑन करते हैं। यहाँ से देखिए हमने ऑन कर दिया। अब ऑन करते ही हमारे फ़ोन में कुछ लोडिंग हो रहा है। जैसे ही लोडिंग हो जाएगा हमारे फ़ोन में कुछ एप्लीकेशन ओपन होंगे जो कि हम जैसे जिस तरह से यूज़ करेंगे वो भी हम अपने इस सेटिंग में हम आपको बताते हैं। देखिए हमारा ये चेंज हो गया। देखिए हमारे simple mode में फ़ोन को कहीं पे लगाना है तो हमारे फ़ोन में जो कि simple mode कहीं पे कुछ नहीं शो हो रहा, तो यही हमारे फ़ोन में इतना ही शो होगा। अगर कॉल करना है तो मैं यहाँ पे फ़ोन वाले ऑप्शन पर क्लिक करूँगा तो हमारे जो कॉल वाला ऑप्शन आ गए। तो हम बैक आते हैं, मैसेज है, कॉन्टैक्ट्स है, एल्बम है। एल्बम को ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ से ओ एल्बम को भी ओपन कर सकते हैं। आई मैनेजर है, कैमरा ओपन करना है यहाँ से कैमरा पर क्लिक कर देंगे तो कुछ इस तरह से शो होगा। और भी बहुत सारे सब ऑप्शन हैं। यहाँ पे देखिए कैलेंडर है, कैलकुलेटर है, सेटिंग्स है, ऑल ऐप्स, सभी एप्लीकेशन को ओपन करना है तो यहाँ पे देखिए हमारे सभी एप्लीकेशन है यहाँ पे हम यूज कर सकते हैं। जो एप्लीकेशन को यूज करना है यहाँ से यूज कर सकते हैं। जैसे हम अपने फ़ोन में जो है किसी भी एप्लीकेशन को Y T create, at phone पर, ड्रीम इलेवन, I T feeder जो भी है, हम इस एप्लीकेशन को यहाँ से यूज कर सकते हैं। अब हम बैक आते हैं। बैक आके यहाँ पे जी पे है, मैन्युफैक्चरिंग है, क्लॉक है, वीम है। अगर एक्स्ट्रा ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऐड का ऑप्शन दिखाई देगा, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ से जिस एप्लीकेशन को ऐड करना चाहते हैं वहाँ पे ऐड कर सकते हैं। जैसे अमेजन को ऐड करना चाहते हैं तो इस पर हम क्लिक कर देंगे, तो यहाँ से ओके कर देंगे। ओके कर दिया, अब हमारे फ़ोन में जो है अमेजन यहाँ पे ऐड हो गया। अब अगर इस simple mode से बाहर आना है हमारे फ़ोन में ये जो सेटिंग है हम इस पर क्लिक करेंगे, हमें यहाँ पे दिखाई देगा कुछ इस तरह का ऑप्शन। सबसे नीचे हमें दिखाई देगा एग्जिट सिंपल व्यू, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। अब जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे हमारे फ़ोन में कुछ ऑप्शन देखिए लोडिंग होगा। लोडिंग जैसे वो पूरा हो जाएगा तो हमारे फ़ोन जो simple mode से बाहर हो जाएगा और नॉर्मल फ़ोन यानी जैसे हमारा पहले का फ़ोन था, देखिए एकदम simple mode से बाहर आ गया, हमारा जो नॉर्मल फ़ोन एकदम हो गया। तो इसी तरह आप अपने फ़ोन में simple mode setting को ऑन करके उसे यूज कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope हमारी वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। वह चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि मैं कोई न्यू वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही।